जासी में सोंबार को एंटी करप्सन टीम ने एक बार फिर रिश्वत खोर परकारवाही की है एक ग्रामील की शिकायत पर एंटी करप्सन टीम ने पट्टा कराने के लिए सीच पाल को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ किरफतार कर लिया चांसी के एंटी करफसन टीम प्रभारी अमरी से अदब ने बताया कि ग्राम नवादा निवासी मुकेस पुत्र लाला राम अहरबार दोरा शिकायत की गई थी ग्राम में तैनाथ सीच पाल पट्टा कराने के वज़ में पैसों की मांग कर रहा है जिसके चलते जलादी कारी के नर्देशन में सोंबार को मुरानी पुर के धिमलोनी में सीच पाल नीतेस मिसरा के आवाज पर शिकायत करता दोरा पांच हजार रुपेगी रिस्पत दी गई जिसके बाद टीम दोरा मौके पर पहुंचकर उसे रंगे हाथों गरफतार कर लिया गया पताया गया कि नीतेस मिसरा जलेदार पिर्थम प्रखंड सप्रार में सीच पाल के पज़ पर तैनाथ है इसके बाद टीम दोरा रुपे को गरफतार कर कोटवाली लाए गया यहाथ सीच पाल के विरुद कानूनी कारवाही की गई आपके मौरानी पूर में नवादा गाओं के एक हैं मुकेस अहरवार उने सिजाई विवाग की जमीन पट्टे पर मिलना थी सिजाई विवाग को देना थी उसमें आपके यहाँ धिमलोनी गाओं है मौरानी पूर में वहाँ के सीच पाल थे इनका नाम है क्या नम सीच पाल का नम नितेस मिस्रा नितेस मिस्रा ना पहले चवदा हजार रुपया मांगे इनसे रिपोर्ट लगाने के उसके बाद बोले पांच हजार अभी देतो बाकी यह बात में देते हैं हम लोग पास सिकायत आई जाच करवाई आरोफसा ही पाए गए गए थे तो आज हम लोग डियम्स आपके गवा लेके तो डियम्स आपने अभी लिये थे बाकी के बाद में लेनत है अभी पहांच हो जाते हैं यह बाद में काम होने के बाद बाकी के बाद में लेक्तार किया तो नहीं और कोई दिया के लिए इसी की सिकाइट हुई थी अब जितो आगे इन्वेस्टिगेशन होगी जो भी दोसी होगा वो देखा किस ने दिये थे? कि अठे ने की तो वहाँ से नहांसे भीदी कारवई की है? करवई के पैसे दिये जा पकड़े थे मेंने भीड़ा भीड़ा थे? वहांसे की तीम ने पकड़ा दे खा दिये? मुरानीपुर से रभी परिहार की रिपोर्ट